मुझे विश्वास है कि अब तक शुरी विधी से सर्सों के लिए बताएगे इसारी बातों को आपने अच्छे से समझा होगा एवंग उसे अपनाया भी होगा आज के वीडियो में हम जानेंगे सर्सों की खेती में सिचाई का प्रबंधन एवंग कीट तथा रोग नियंत्रन के बारे में खेत में नमी कम होने से दो तीन बाद सिचाई करना चाहिए सर्सों में पहली सिचाई फूल आने के समय और दूसरी सिचाई जब दाना भार जाएगा उस समय किया जाता है और जिवा अमरित डाल कर ही सिचाई करना चाहिए सर्सों से हमें अच्छा उपज तभी मिलेगा जब हम इसे रोग और कीडा से बचाएंगे सर्सों का फसल को कीडा से बचाने के लिए पौधा निकलने के बाद हर दस दिन के अंत्राल में हम नीमास्तर को छिड़काव करेंगे जरूरत पढ़ने पर अगनी अस्तर और ब्रहनास्तर को भी छिड़काव किया जाएगा सर्सों में रोग से बचने के लिए खटा मठा गोल डालेंगे या तो गोवर हिंग गोल दवा चिलकाव करेंगे जब सर्सों का फसल 75% फली पिला या सुनाली हो जाए तब हम इसे कटाई कर सकते हैं अगर हम सर्सों की खेती के बताएं गए सभी नियमों का पालन करेंगे तो निश्चत रूप से हमें अच्छी उपज मिलेगी हमें आशा है कि आप सब दिधी पूर्वग सर्सों की खेती करेंगे और अच्छी उपज और आमदनी पाएंगे फसल प्रबंदन में जैविक खात और दवाओं का उपयोग करने से फसल तो सुरक्षत होता ही है साथ ही इसकी उपज अच्छी होती है और हमारे शरीर को भी कोई नुकसान नहीं होता है